कुख्यात डॉन श्रीप्रकाश शुक्ला का साथी पूर्व विधायक माफिया राजन तिवारी का सिक्का अब गोरखपुर जेल में नहीं चलेगा। राजन तिवारी को शनिवार की भोर में गोरखपुर से फतेहगढ़ जेल में शिफ्ट कर दिया गया। जेल अधिकारियों के मुताबिक उसका दूसरी जेल ट्रांसफर प्रशासनिक आधार पर की गई है। 22 अगस्त को होने वाली राजन की कोर्ट में पेशी भी वहीं से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से की जाएगी। गोरखपुर में जेल में राजन तिवारी का सिक्का चलने का मामला प्रकाश में आते ही शुक्रवार की रात डीएम और एसएसपी ने राजन का जेल ट्रांसफर कराने का आदेश जारी कर दिया। खास बात यह है कि राजन तिवारी के लिए गोरखपुर जेल में तमाम वीआईपी इंतजाम कराने वाले जेल प्रशासन को इसकी कानो कान खबर तक नहीं लगी। वहीं ऑपरेशन सिकंजा के तहत गैर जमानती वारंट के गिरफ्तारी के बाद पुलिस ने बाहुबली पूर्व विधायक राजन तिवारी पर सिकंजा कसने की तैयारी शुरू कर दी। पुलिस ने राजन तिवारी के उन सभी केसों की पैरवी शुरू कर दी है जिसमें ट्रायल चल रहा है। वहीं उन मामलों की भी पड़ताल चल रही है जिसमें दबाव या डर से बरी होने की गुंजाइश दिख रही है। दरअसल गोरखपुर के सोहगौरा निवासी राजन तिवारी को कैंट और एसओजी की टीम ने गुरुवार को बिहार के रक्सौल से उस समय गिरफ्तार किया जब वह नेपाल भागने की फिराक में था। पुलिस ने गोरखपुर के गैंगस्टर कोर्ट में पेश किया, जिसके बाद 14 दिन के न्यायिक हिरासत में जेल भेजा गया था। गोरखपुर जेल में वह मिलेनियम बैरक में रखा गया था। इससे पहले भी राजन गोरखपुर जेल में दो साल रह चुका था, तब उसका जेल में रसूख बहुत था। राजन तिवारी मूल रूप से गोरखपुर के गगहा थाना क्षेत्र के सोहगौरा गांव का रहने वाला है। यूपी और बिहार में 40 से ज्यादा मुकदमे उस पे दर्ज है। बिहार के पूर्वी चंपारण के गोविंदगंज सीट से दो बार विधायक जीतने वाले राजन तिवारी ने साल 2019 के लोकसभा चुनाव से ठीक पहले लखनऊ में भाजपा की सदस्यता ली थी, जिस पर विवाद होने के बाद पार्टी ने राजन को साइडलाइन कर दिया था। हालांकि राजन तिवारी ने खुद को भाजपा नेता ही बताया। ऐसे पहले उन्होंने 2016 में बीएसपी भी ज्वाइन की थी। राजन तिवारी की प्रारंभिक शिक्षा भी गोरखपुर से भी हुई है। युवा अवस्था में राजन तिवारी ने अपराध की दुनिया में कदम रख दिया। अस्सी के दशक के माफिया डॉन श्री प्रकाश शुक्ला के संपर्क में आने के बाद राजन तिवारी का नाम कई आपराधिक मामलों में सामने आने लगा। श्री प्रकाश शुक्ला के साथ जुड़े मामलों में राजन तिवारी शामिल रहा, जिससे उनकी गिनती बाहुबलियों में होने लगी। यूपी के महाराजगंज की लक्ष्मीपुर विधानसभा सीट से विधायक रहे वीरेंद्र प्रताप शाही पर हमले में भी राजन तिवारी का नाम सामने आया था।
इस घटना में माफिया डॉन श्री प्रकाश शुक्ला और राजन तिवारी समेत चार लोगों को आरोपी बनाया गया था। इस आपराधिक कुकृत्य की वजह से राजन तिवारी यूपी पुलिस के लिए वांटेड बन गया था। यही तो वक्त था जब राजन तिवारी बिहार का रुख किया और कानूनी कार्रवाई से बचने के लिए राजनीतिक जमीन उसने तलाशी। वीरेंद्र प्रताप शाही पर हमले के मामले में राजन तिवारी 2014 में बरी हो चुका। राजन तिवारी बहुचर्चित भाकपा विधायक अच्युत सरकार के हत्याकांड में भी आरोपी रह चुका है। राजन तिवारी के अलावा इस मामले में पप्पू यादव भी सजा काट चुके हैं। इस मामले में पटना हाई कोर्ट ने दोनों को बरी कर दिया था। राजन तिवारी दो बार विधायक भी चुना गया। वह पूर्वी चंपारण के गोविंदगंज से लोजपा का विधायक रह चुका है। इसके अलावा राजन तिवारी 2004 लोकसभा चुनाव में पहुंचने के लिए भाग आजमा चुका है। आपको बता दें कि गोरखपुर और बिहार में राजन तिवारी के खिलाफ कई मुकदमे दर्ज है। अब राजन तिवारी को दूसरे जेल में शिफ्ट कर दिया गया है। गोरखपुर जेल से उन्हें फतेहगढ़ जेल में शिफ्ट किया गया है, जिसके बाद अब उनका जो तूती था गोरखपुर जेल में अब नहीं बोलेगा। Bureau report, live Bihar.
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।